एक स्टडी के अनुसार एक प्लेन के क्रैश करने की संभावना वन इन 5.4 मिलियन होती है और उसमें मरने की संभावना वन इन 11 मिलियन होती है। नेपाल एक हिमालयन कंट्री का रीजन है जिसकी टेरेन बहुत डिफिकल्ट है और यहाँ पे जो वेदर कंडीशंस है वो भी बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली बदलते रहते हैं। जो नेपाल का क्रैश हमने देखा है वो इनके पिछले 30 साल की हिस्ट्री में वर्स्ट है और हिमालयन नेशन की हिस्ट्री में थर्ड डेडलीस्ट भी। ये प्लेन चल रहा था काठमांडू से पोखरा की ओर, जिसमें चार क्रू मेंबर्स और 68 पैसेंजर्स थे, जिसमें अब तक 70 आर फियर्ड डेड। इसमें कुछ इंडियंस भी इन्वॉल्व थे जिनके लास्ट मिनट वीडियोस जो है वो वायरल भी हो चुके हैं। अब पहले के जमाने में चार में से एक plane crash कर जाता था, जो कि अब बहुत कम हो चुका है। क्रैश के पीछे कोई एक नहीं बल्कि बहुत सारे रीजंस एक साथ काम कर जाते हैं, तब ये होता है। जैसे बहुत अच्छे से 1990 में जेम्स रीजन ने समझाया था अपने स्विस चीज मॉडल के थ्रू। इसी वजह से नेपाल के एक्सीडेंट में भी कोई एक रीजन नहीं बल्कि लैक ऑफ एयर रिफॉर्म्स या फिर वेदर कंडीशंस, इन सारे रीजंस को बताया जा रहा है। अब बहुत सारे सर्वेस के अनुसार सबसे पीक टाइम एक्सीडेंट होने का या क्रैश होने का बताया जाता है टेक ऑफ या फिर लैंडिंग, क्योंकि भले ही ये पूरी जर्नी का सिर्फ दो परसेंट वक्त हो, लेकिन इस दो परसेंट में वक्त हमारे पास बहुत कम होता है, इसलिए प्रोबेबिलिटी और ज्यादा बढ़ जाती है। हमें plane crash क्यों हुआ, क्या हुआ, इसे समझने के पीछे बहुत एनालिसिस, बहुत रिसर्च, बहुत डेटा रिट्रीव करना पड़ता है। पर इससे भी ज्यादा जरूरी इसके रीजन समझना है, जैसे कि ह्यूमन एरर, जिसमें टेक्निकल नहीं बल्कि ह्यूमन मिस्टेक इन्वॉल्व हो। पायलट्स कैप्टन होते हैं, पूरे एयरक्राफ्ट का मैनूवर संभालते हैं। ये इनकी जिम्मेदारी है कि कोऑर्डिनेशन बनाए रखें, उसे इफेक्टिवली मैनेज करें। पर एक स्टडी हमें बताती है कि ऑलमोस्ट 66% पायलट्स ने ये एडमिट किया है that they fall asleep while at the control of the aircraft, बिना अपने फेलो क्रू मेंबर को उठाए। एक और एनालिसिस बताती है कि ऑलमोस्ट 49% plane crashes में पायलट एरर ही जिम्मेदार कारण बनता है। तो इस रीजन को एड्रेस करना सबसे जरूरी है। छोटी चीजें जैसे कि कॉकपिट बंद करना, एलिमेंट्स का ध्यान रखना, उसे मैनेज करना और भी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब इतने बड़े एयरक्राफ्ट की बात हो, इतनी सारी लाइफ्स का सवाल हो, तो ये छोटी चीज़ें भी बड़ी बन जाती है जो हैंडल किया जाता है क्रू मेंबर्स के द्वारा। फिर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर एयरक्राफ्ट्स को इतनी ऊंचाई में भी सेपरेट रखते हैं, गाइड करते हैं, एयर स्पेस मैनेज करते हैं। ये पायलट्स को एल्टीट्यूड और रूट क्लैरिटी देते हैं, यानी कि अगर माइनर इरेगुलरिटी भी हो गई तो this could lead to mid air collision, जैसे कि चरखी दादरी इंसिडेंट में देखा गया 1996 में, जब दो एयरक्राफ्ट कोलाइड कर गए and it became the world's deadliest mid air collision. GPS जो कि प्राइमरी नेविगेशन सिस्टम होता है, इससे पायलट को ऑटो पायलट मोड में प्रोग्राम करने में मदद मिलती है, which if not program correctly could lead to off boarding. मौसम या वेदर भी एक की फैक्टर प्ले करता है, क्योंकि अगर क्लियर विजिबिलिटी ना हो, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन मिले तो लैंडिंग में गड़बड़ी हो सकती है और मिड एयर कोलिजन की संभावना बढ़ जाती है। तो ऐसे वक्त में टेक्नोलॉजी पर भरोसा रखना और उसका सही से काम करना और जरूरी है। एंड then aircraft का इम्प्रॉपर मेंटेनेंस, डिजाइन डिफेक्ट भी कारण बन सकता है, जो पहले के मुकाबले अब बहुत कम हो चुका है। अब एक ऐसा इंसिडेंट जहां कोई ना सर्वाइव कर पाया, हमें कैसे पता चलेगा कि आखिर उस फ्लाइट में क्या हुआ? तो ऐसे वक्त में काम आता है Black box, जो कि एक फ्लाइट रिकॉर्डर की तरह काम करता है। उस पूरी फ्लाइट में क्या हुआ था, क्या टेम्परेचर था, किस तरीके की बातें हुई, वो सब कुछ हमें इस Black box में मिलता है। इसे मिलने पर ही हमें समझ में आता है कि आखिर उस क्रैश में हुआ क्या था।
इसका नाम तो है Black box, पर इसका कलर होता है ऑरेंज, ताकि मलबे और धुएं के बीच में हमें ये क्लियरली विजिबल हो सके। इसे रखा जाता है at the back seat of the plane, क्योंकि usually plane crashes front facing होते हैं। इतना बड़ा क्रैश होने के बावजूद भी ये सर्वाइव कर जाता है क्योंकि ये बनता है टाइटेनियम मेटल से, enclosed in a titanium box. इस वजह से ये इंटैक्ट रहता है। It is compulsory and mandatory in a commercial flight. इस बॉक्स के दो कंपोनेंट्स होते हैं, कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर और फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर। कॉकपिट पे होने वाली सारी एक्टिविटीज जैसे कि कैबिन क्रू से बातें, पायलट की बातें, कनेक्शन एस्टैब्लिश करने की बातें, वो सब कुछ रिकॉर्ड होती है और इसी से हमें पता चलता है कि कहीं पायलट की तो कोई गलती नहीं। दूसरा होता है एफडीआर, जिसमें फ्लाइट का डेटा रिकॉर्ड होता है कि क्या हाइट थी, क्या डायरेक्शन था, कहीं कोई टर्बुलेंस तो नहीं, या फिर टेम्परेचर क्या। ऐसे कम से कम 80 पैरामीटर्स रिकॉर्ड होते हैं एफडीआर में। Black box की सबसे अच्छी बात यह है कि क्रैश होने के कम से कम 30 दिन तक ये वेव्स एमिट करता है और इसमें बीप आवाज आती है जिससे हम इसे लोकेट कर सके। 14,000 फीट की गहराई में भी ये वेव्स एमिट कर सकता है। यूजुअली ये बॉक्सेस रिट्रीव हो जाते हैं जिससे हमें समझ में आता है और असली कारण समझ में आता है। बट कुछ इंसिडेंट्स जैसे कि Malaysian air flight M H three seventy, उसमें हमें आज तक Black box नहीं मिला है और इसलिए ये आज तक मिस्ट्री है कि आखिर वो प्लेन गया कहाँ, क्रैश कैसे हुआ, हमें आज तक ये नहीं पता चला है। So this was it about the Nepal's plane crash. अगर आप दुनिया के वर्ल्ड्स डेडलीस्ट plane crashes के बारे में जानना चाहते हैं then follow our Instagram page to know more. अगर वीडियो अच्छा लगा then hit the like button. Do not forget to subscribe to our channel. Until then keep learning and I shall see you in the next one.